सियासत वपार खेड़ां ते फिल्म जगदे नाल देश दुनिया दी हार वड़ी खबर द लई उन्हें डाउनलोड करो देशदी नंबर वान न्यूज एप दैनिक्सवेरा टाइम्स कोविड नाइंटीन दे लई चंदिगड़ परिशासन वलों लगातार परयास किते जारे ने जिस तरीके नाल वी बीमारी दो बचन लई कोशिशा किती जानी है उसारी कितिया जारी है इसी बारे गल करने लगे चंदिगड़ परिशासक्ते पंजाब राजपाल वीपी सिंह बदनौर जी गल कर दे सर सब्तों कहला स्वागता तरीकर रहा करें सर चंदिगड़ परिए फिलहाल की सिचूशन है देखे चंदिगड़ की सिचूएशन मैं कहों तो अच्छी है क्योंकि हमारे अभी तक कोई देथ नहीं हुई है जो भी देथ अगर चंदिगड़ के पर रैफर हुए थे पीजे आएमर के अंदर और हमारे हॉस्पिटल्स में उनकी हुई है आज जानकारी जो हमारी की आज की रिपोर्ट है एक रूप नगर के काव्यक्ति था उसकी विदेथ हुई है पर चंदिगड़ की पुजीशन आज तक तो अच्छी है हम आज जो हर शाम को हमें करीब 15 दिन हो गये हैं हम लोग यहां पर हर शाम को साड़े चार बज़े बैठते हैं कुछी ऑफिसर्स बैठते हैं बाकि हम लोग हमारे वीडियो कॉनफरेंसिंग से हम लोग पीजे आएमर को ले लेते हैं और उनसे डिसकेशन कर लेते हैं उनकी पूरी कॉलेज हमारा 16 है, मेडिकल कॉलेज 32 है, उनको भी वीडियो कॉन्फरेंसिंग पर लेकर उनकी पूरी पूजीशन लेते हैं, हम जानकर ही करते हैं कि कितने केसिस आए हैं, कहां पर आपके, क्योंकि आप जानते हैं कि PGIMR के अंदर हमने एक डेडिकेटिड कोविड ऑस्पिट बना रखा हैं, वहां पर हम लोग खाली पॉजिटिव केसिस डारते हैं, फिर क्योंकि ट्राइसिटी है, ऐसे देखा जाए तो ट्राइसिटी इसलिए है कि एक तरफ हमारे मोहली और दूसरी तरफ पंचकुला, तो वहां के DC's से भी हम लोग चर्चा वीडियो कॉन्फरेंस पर करते हैं उनकी position, हम लोग अलग से कुछ काम करें और वो लोग हम लोगों के साथ में, if they are not in tandem, if they are not with us, तो हम लोगों का पूरी situation गड़ बढ़ जाएगी, इसलिए हम लोगों को उनसे भी बात करना रोज जरूरी है, रोज position हम लोग ले लिते हैं, उसको को या बंद करे तो इसलिए हम लोग ये situation आज की situation है, और आज हमने अभी जो situation ली है, तो वो आपके सामने हमने बताई देखे जो आपने डेरा बसी की बात कहिए, बिल्कुल सही है, वहाँ पे एक spike हुआ था, और कुछ cases वहाँ पे positive पर बहुत अच्छा काम मौहली के BC ने किया है, मुझे बता रहे थे, अभी video conferencing भी बता रहे थे, कि एक एक case हर घर के अंदर जाकर उन लोगों ने उसकी scrutiny की है, उन लोगों से जो screening की है, वो सब हम लोगों ने की है, तो आज जो position हमारे बताए गया, तो उस हिसाब से हम लोग चल रहे हैं लगातार लोगडाउन दी गल हो रही है कि कई सूबिया ने लोगडाउन वदान लगल किती है, कि चंदी करते बीच्वी लोगडाउन दा कुछ वदान दा कोई जीकर हैगा देखे चार दिन बाद में, क्योंकि हम लोगों ने जब से शुरू किया था, प्रदान मंत्री के, जो हम लोगों के आदेश थे, उससे एक दिन पहले ही हम लोगों ने कर्फ्यू लगा दिया था, एक लोगडाउन की position होती है, और एक कर्फ्यू, कर्फ्यू हम लोग समझ भी आता है, और मैं आज आप लोगों को बताना चाहता हूं, कि हमारे चंदीगड के अंदर कर्फ्यू का बहुत अच्छी तरह से यहां के लोगों ने उसको फॉलो किया है, हम लोगों के लिए समझे आई थी, essential items का, milk supply का, medicines की, तो हमने 3-4 दिन के कर्फ्यू के बाद म हम लोगों ने relaxation किया था, 8 गंटे का relaxation किया था, वो इसलिए किया था कि भीर नहीं हो, social distancing हो, उसका ध्यान करके हम लोगों ने किया था, आज 15 दिन के बाद में हम लोगों को, हम लोगों ने उसको कम कर दिया, 4 गंटे, आज situation अच्छी है, और लोग काफी अच्छी तरह से उ अच्छी तरह नहीं कर दिया, देखे, आज हम लोग कुछ इस position में नहीं है, ये पूरा हिंदुस्तान का issue है, कहां पे hot spots हैं, कहीं पर spike हो रहा है, Bombay के अंदर हो रहा है, दूसरी जगे UP में हो रहा है, हमारी position अच्छी है, हम एक अलग से कुछ कर दें, उसका असर दूसरो से हो या दूसरों का हमर पर हो जाए, उसका सब का ध्यान रखकर, और दो तिन दिन के अंदर color person, फिर प्रदान मंत्री के जो आदेश आएंगे, उन लोगों ने हम लोगों को क्या power देंगे, कैसे इसको करना है, कैसे stagger करना है, कैसे है, उस पे चर्चा होकर, और doctors को भी मैंन से चंदीगर देशदा पहला यूटी बने है, जित्थे मास्क कंपल्सरी करता गया है, कंपल्सरी नो कीवे लागू करता जाएगा, लोग का कीवे समझाया जाएगा, जिनने नहीं पाया गया जो ना तो कोई फाइन लगाया जाएगा, की होईगा से बहुत सारी चीजे हैं चंदीगर के अंदर हम लोग जब करते हैं, उसका फॉलो अप दूसरे भी करते हैं, और आपने देखा होगा, की हम लोगों ने तीन दिन पहले ये कंपल्सरी किया, उसका असर अच्छा हुआ है, लोग मास्क घर पे बना सकते हैं, लोग हम लोग सप्लाइ भी कर रहे हैं, और मैं सोचता हूँ कि क्योंकि चंदीगर आगे रहता है, हम लोगों ने इस पर लोगों ने बहुत अच्छी तरह से इसको फॉलो किया है, असी वेख्या की 26 मंडी देवी जेडी ओर टनल बनाई है, कि इस तादा प्रपोजल चंदीगर दियो हो पब्लीक प्लेसिस दे वि मिनिस्पल जो कमिशनल साब हैं और सब जिने कर रहे हैं, आज भी हम लोगों ने देखा कि आज उसके अंदर कुछ अच्छा उस पर फरक भी पड़ा है, और ये जो टनल बनाया है, सैनिताइज़ेशन टनल, ये एक नई टेकनलोजी है, ये आगे हम लोग दो तीन जगे जह जनी रिकॉर्मेंटर की पूरी हैगी है? देखिए, रोज रिपोर्ट हम लोग लेते हैं, क्योंकि ये रोज काम आता है और फिर उसको रियूज नहीं कर सकते हैं, तो हमारे पास में काफी आ गए हैं, और हम काफी कमफर्टबल पोजीशन के अंदर हैं, कि ऐसी कोई दिकत आज की स्थिति में तो नहीं हैं, हम लोगों के आगे का हिसाब देखकर हम सोचते हैं कि अभी तो परियाद है। देखे बिलकुल सही है, मैं गवनर भी हूँ, एड्मिस्ट्रेटर चंदिगर का हूँ, मैं हर जिले से संपग में हूँ, कहां कहां प्रॉबलम्स आ रही है, एसेंशल आइटम्स की भी आ रही है, इंडस्ट्री वालों की भी आ रही है, जो अब क्या करते हैं, हर्वेस्टि जी जी ले रहे हैं, मैं संपग में हूँ, और मैं सोचता हूँ कि वहां पे भी अच्छा काम हो रहा है। बिल्कुल इसी के पंजाब दे राजपल दे प्रशाशक जेड़े की रोजजाना इसी वार रूम दे वीच बैके अधिकारेनल मीटिंग कर दे है, पंचकुला ते महाली दे डीसी जी उस वीच होंदे ने, ते पूरा हर सिचुएशन दे उते जड़ी नजर है, ओ बनाई र ओल्वर्ड ओपन चेलेंज, 17 ताइम गोल्ड मेडलिस्ट मियार रफीक मोहमद, पंडित, मॉल्वी, बेगम, तांतरिक, एन चोरा ठंगा तो साबदान, स्पेशलिस्ट वशी करन, सट्टा नंबर, लव मेरेज, पती पतनीच आनबन, विदेश्च पक्का होना, कारुबार पता ना चलना, सिर्फ इकत्ती केंटियां विच्छ समादान, फ्री, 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 मियार रफीक मोहमद, मुबाईल 8334-9607, 8334-9608, ताली